Hello everyone, welcome to Star IQ. आज है 18 फरवरी और 18 फरवरी 2021 के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पे मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल जो है वो अवेलेबल रहता है। चलिए जानते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा। बिहार और झारखंड के किस पूर्व राज्यपाल का 89 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? Which former governor of Bihar and Jharkhand has died at the age of 89? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर प्यारे बच्चों क्या रहेगा? एम रामा जॉयस, यानी कि ए ऑप्शन जो होगा इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही हैं बिहार और झारखंड के पूर्व राज्यपाल और इनको न्यायमूर्ति के नाम से भी जाना जाता है। इनका पूरा नाम है मंडा गादे रामा जॉयस। इनका कर्नाटक के बेंगलुरु में रिसेंटली जो है वो 89 की उम्र में जो है वो निधन हो गया है। इनका जन्म कब हुआ था जी? तो इनका जन्म हुआ था प्यारे बच्चों 27 जुलाई को इनका जन्म हुआ था। 27 जुलाई 1931 को कर्नाटक के सीमोगा के अंदर जो है इनका जन्म हुआ था और अब रिसेंटली जो है इनका निधन हो गया है। वैसे इन्होंने पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में भी काम किया है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए हैं, जस्टिस रह चुके हैं रामा जॉयस और इनका भाजपा के प्रतिनिधि के रूप में राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी जो है इन्होंने काम किया था। इन्होंने legal and constitutional history of India और लीगल और judicial and constitutional system, Rajdharma with lessons on राजनीति जैसी किताबें भी लिखी है इन्होंने। इन्होंने भारतीय कानून और आधुनिक कानून में भारतीय मूल और उनके विशेष हित के लिए जो किताबें हैं या कानून की व्यवस्था को थोड़ा और अच्छा बनाया जा सके, ऐसे कामों के लिए जो है इन्होंने रिसेंटली किताबें भी लिखी थी और अब इस दुनिया में ये नहीं रहे हैं। ये बेसिकली केवम्पू यूनिवर्सिटी जो है वहां से इन्होंने लॉ की मानद उपाधि भी धारण की थी, डॉक्टरेट ऑफ लॉ की। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन होगा कि हाल ही में किसे पुडुचेरी के उपराज्यपाल पद से हटा दिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुडुचेरी के उपराज्यपाल पद से अभी रिसेंटली हटाया गया है किरण बेदी को, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है किरण बेदी। 16 फरवरी 2021 को पुडुचेरी के उपराज्यपाल पद से इन्हें हटा दिया है और इनकी जगह तेलंगाना के राज्यपाल जिनका नाम है तमिलसाई सुंदर राजन को अतिरिक्त कार्यभार दे दिया गया है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन होगा ये। किरण बेदी को 29 मई 2016 को जो है उपराज्यपाल नियुक्त किया गया था पुडुचेरी की, और अब जो है इनकी जगह तमिलसाई सुंदर राजन को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है जो कि तेलंगाना के राज्यपाल हैं।
अब देखो जो ये पुडुचेरी है बेसिकली एक प्रकार की फ्रांसीसी बस्ती थी ये किसी जमाने की, ठीक है, और उसके बाद में इसे यूनियन टेरिटरी बनाया गया। और ये भारत के तीन अलग-अलग राज्यों में इसके चार छोटे-छोटे क्षेत्र हैं। जैसे एक तो इसका यनम है जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है, एक पुडुचेरी है जो कि तमिलनाडु में है, एक कराईकल है ये भी तमिलनाडु में है, और एक माहे है जो कि आपका पड़ता है केरला में। तो टोटल चार आपके क्षेत्र है, बहुत छोटा सा ही है, 19.54 स्क्वायर किलोमीटर है। और यहाँ जो है विधानसभा क्षेत्र है, ये भी याद रखिएगा आप लोग, यहाँ का विधानसभा क्षेत्र है। तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, सीएम कौन है, ये बात आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कि पुडुचेरी के मुख्यमंत्री कौन है। भारत के दो ही केंद्र शासित प्रदेश है जहां पे जो है विधानसभा है, एक तो दिल्ली है जिसके मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आप जानते ही हैं, और पुडुचेरी के कौन है बताइएगा कमेंट सेक्शन में लिख के आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हाल ही में किस देश ने टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा तैयार उड़ने वाली हाइब्रिड कार को मंजूरी प्रदान की है? टेराफुगिया ट्रांजिशन द्वारा तैयार की गई हाइब्रिड कार जो उड़ने वाली कार है इसको मंजूरी दी है रिसेंटली किस देश ने? अमेरिका ने दी है। यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है वो कार। अमेरिका परिवहन विभाग के जो अंतरिक्त आने वाले फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने टेराफुगिया ट्रांजैक्शन द्वारा तैयार हाइब्रिड ग्राउंड एयर व्हीकल को 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ने वाली इस कार को जो है अनुमति दे दी है। और इसी के साथ ये दुनिया की पहले उड़ने वाली कार बन चुकी है। One of the most important question है, याद रखिएगा, दुनिया की पहली उड़ने वाली कार का नाम आपको याद रखना है टेराफुगिया, ठीक है। टेराफुगिया द्वारा तैयार की गई है व्हीकल को, ठीक है। और अभी सिर्फ पायलट और पायलट स्कूलों को ही ये दी गई है, मतलब ऐसा नहीं है कि पब्लिक में इसे उड़ाया जाए, अभी केवल पायलट स्कूलों के लिए होगी, केवल ट्रेनिंग के रूप में होगी ये, ठीक है। इस कार में जो है ट्रैफिक खराब, मौसम खराब कई बार होता है, खराब ट्रैफिक होता है, इन सभी चीज़ों से बचाव करने के लिए बहुत सक्षम है। मान लेते हैं बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है तो उड़ के निकल जाएगी ये, बहुत ज़्यादा मौसम खराब होता है तो रोड पे पानी भर जाता है तो वहाँ से ही उड़ के निकल जाएगी ये। तो आप लोग याद कर लीजिएगा, टेराफुगिया ट्रांजेक्शन द्वारा तैयार की गई है पहली उड़ने वाली कार और अमेरिका ने इसको मंजूरी दे दी है। अब बात अमेरिका की करते हैं तो मैप में अमेरिका को देखिएगा, यहाँ की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी है, प्रेसिडेंट का नाम जो बाइडेन है और पॉपुलेशन कितनी है अभी 32.82 करोड़ है और यहाँ की करेंसी अमेरिकी डॉलर है, याद रखिएगा आप लोग। किस केंद्रीय मंत्री ने 15 फरवरी 2021 को वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना शुरू की है? अभी रिसेंटली जो है जूट सीड डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम जो है ये रिसेंटली शुरू की है स्मृति ईरानी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है वाणिज्यिक हमारे भारत की या, या यूं कहिएगा केंद्रीय कपड़ा मंत्री है स्मृति ईरानी। इन्होंने वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना शुरू की है। जूट को आप लोग गोल्डन फाइबर के भी नाम से जानते हैं। जूट से ऐसे बोरे वगैरह ऐसे कुछ बनाए जाते हैं, ठीक है। और इस योजना के लिए जो है भारतीय जूट निगम और राष्ट्रीय बीज निगम के बीच में एक एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे साइन भी किया गया है। केंद्रीय मंत्री ने इस योजना को लॉन्च करते हुए ये कहा है कि केंद्र सरकार ने देश में जूट के किसानों की मदद के लिए जूट के न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी को भी बढ़ा दिया है। भारत में सबसे ज्यादा जूट आप याद रखिएगा पश्चिम बंगाल राज्य में होता है और जवार के जैसा पौधा होता है, तने वाली फसल भी होती है जूट, याद रखिएगा आप लोग। भारतीय टेलीविजन अकेडमी के 20वें पुरस्कारों में निम्न में से किसे हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार दिया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार जो है अभी रिसेंटली दिया गया है किसको? एकता कपूर को, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। एकता कपूर को हॉल ऑफ फेम अवार्ड दिया गया है। इन्होंने टेलीविजन, बॉलीवुड और जो आपके सीरियल होते हैं इनके अंदर अपने कंटेंट को जो है प्रोवाइड करवाया है। एकता कपूर का जन्म 19 जून 1975 को हुआ था और भारतीय टेलीविजन प्रोड्यूसर है, फिल्म प्रोड्यूसर भी है और ये डायरेक्टर भी हैं। 2017 में जो है बालाजी को लॉन्च किया था, अलॉट बालाजी को लॉन्च किया था और 2020 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित जो है वो किया जा चुका है। तो ये बातें आप लोगों को याद रहनी चाहिए। कोरोना संक्रमण को देखते हुए हरिद्वार कुंभ की अवधि को घटा के कितने दिन का कर दिया है? कोरोना संक्रमण की अवधि को देखते हुए कोरोना संक्रमण चल ही रहा है, इसीलिए कुंभ जो है वो हरिद्वार में लगने वाला वो केवल अब 30 दिनों में जो है समर पूरा हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस साल कुंभ का मेला 1 से 30 अप्रैल तक ही चलेगा और पहले कुंभ के मेले की शुरुआत 27 फरवरी को होनी थी, इसका समापन 27 अप्रैल को होना था, लेकिन अब कुंभ मेला जो है 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक ही चलेगा। कुंभ मेला हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण पर्व है और इसमें करोड़ों श्रद्धालु आते हैं। हरिद्वार, प्रयाग, उज्जैन और नासिक में स्नान करते हैं। इसमें प्रत्येक स्नान पर प्रति बारहवें साल में कुंभ मेले का आयोजन करवाया जाता है और प्रत्येक 3 सालों के बाद में नासिक, इलाहाबाद, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज हो गया, उज्जैन और हरिद्वार में बारी बारी जो है इस मेले का आयोजन करवाया जाता है। इस बार ये हरिद्वार में कुंभ लग रहा है और 1 से 30 अप्रैल तक ही होगा ये कुंभ का स्नान। हरिद्वार कहाँ पड़ता है जी? उत्तराखंड में पड़ता है, गंगा नदी के किनारे पड़ने वाला एक शहर है छोटा सा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में एक ई छावनी पोर्टल की शुरुआत की है? ई छावनी पोर्टल की शुरुआत की है रिसेंटली राजनाथ सिंह ने, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और केंद्रीय रक्षा मंत्री हैं ये राजनाथ सिंह, इन्होंने ई छावनी पोर्टल की शुरुआत की है। और ई छावनी पोर्टल से क्या होगा कि जो किसी पर्टिकुलर छावनी क्षेत्र के निवासी नागरिक है उनकी समस्या जो है, अपनी शिकायतें जो हैं वो सारे के सारे पोर्टल पे दर्ज करवा सकेंगे।
और इस परियोजना का एक उद्देश्य और भी है कि बासठ छावनी में जो है 20 लाख से ज़्यादा नागरिक रहते हैं, वो सारे के सारे उनका डेटा जो है वो ऑनलाइन हो जाएगा, तो नगर पालिका की सेवा जो है वो सारी ऑनलाइन प्राप्त कर सकेंगे। ये भी बात आप लोगों को याद रखनी है। संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष, जिसको यूएनसीडीएफ कहते हैं, का कार्यकारी सचिव निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी रिसेंटली संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष, जिसको आप लोग यूएनसीडीएफ कहते हैं, ठीक है, तो इसी का अभी रिसेंटली कार्यकारी सचिव जो है वो नियुक्त किसे किया गया है? इनका नाम है प्रीति सिन्हा, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। प्रीति सिन्हा आपको फोटो में दिखाई दे रही हैं, यही है प्रीति सिन्हा, और इन्हें रिसेंटली जो है आपका जो ये मूल ये कि निवेश और डेवलपमेंट बैंकर में एक प्रकार से जो है सचिव नियुक्त किया गया है। संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष भी आप इसे हिंदी में कहते हैं। और संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष में इन्होंने 30 साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद में जो है ये रिटायरमेंट हुई थी ये, ठीक है। और इनको रिसेंटली जो है अभी अल्प विकसित देशों के लिए जो है इस पूंजी निवेश एजेंसी के रूप में जो है स्थापित किया गया था। किसको किसको स्थापित किया गया था? Unblocking public and private finance for the poor. इसका हेडक्वार्टर वैसे न्यूयॉर्क में है और इसकी हेड का नाम जुडिथ कॉल है। इसकी स्थापना 1966 के अंदर हुई थी, याद रखिएगा आप लोग इस डिपार्टमेंट को भी। अगला क्वेश्चन है, विश्व की पहली रोबोट पेंटर का नाम बताइए जो आईना देख के खुद की फोटो बना लेती है। वाह, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका नाम है आइदा, ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है आइदा, जो अपने आप में दिखने में भी खूबसूरत रोबोट है एक प्रकार का, और ये अपनी फोटो खुद ही बना लेती है तस्वीर में देख के। ये विश्व की पहली अल्ट्रा रियलिस्टिक रोबोट है जो अपनी आंखों और अपने हाथों के उपयोग से पेंटिंग बनाती है। और इस रोबोट को बनाने वाले लोगों ने इसका नाम 19वीं सदी की गणितज्ञ अला लवलेस के नाम पे रखा है, ठीक है। तो अला भी इसे कहते हैं या अदा लवलेस, पूरा नाम इसका याद रख लीजिएगा आप लोग, अदा लवलेस आइदा, ठीक है। तो याद कर लीजिएगा आप लोग इतनी बातों को आप लोग इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। आगे बढ़ते हैं तो निम्न में से किस राज्य सरकार ने कोविड वॉरियर मेमोरियल का निर्माण करने की घोषणा की है? कोविड वॉरियर मेमोरियल के निर्माण करने की घोषणा अभी रिसेंटली ओडिशा सरकार ने की है, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ओडिशा सरकार के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग ने भुवनेश्वर में कोविड वॉरियर मेमोरियल का निर्माण करने की घोषणा की है और इस मेमोरियल के लिए भुवनेश्वर के बीजू पटनायक पार्क को जो है वो चुना गया है। ओडिशा की बात करते हैं तो ओडिशा को मैप में देखिएगा, राजधानी भुवनेश्वर है, गवर्नर का नाम प्रोफेसर गणेशी लाल है और यहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है, पॉपुलेशन 4.37 करोड़ है। चलिए इसी के साथ में लेक्चर समाप्त होता है और आपके लिए क्वेश्चन पूछता हूं एक, मैं बताइएगा आप लोग कि दुनिया का पहला आपका बोलने वाला रोबोट कौन सा था, ठीक है, और किस देश ने बनाया था, उसका नाम क्या था, वो भी कमेंट में बताइएगा आप लोग। स्टे हैप्पी स्टे हेल्दी, कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ।